श्री कमल कुमार, श्रीमती मंजू जी, पुत्र श्री विनीत कुमार, श्रीमती चारू जी, इंजीनियर श्री विनय कुमार, श्रीमती साक्षी जी, सीए सौरभ जैन, श्रीमती स्नेहा जी, चिरंजीव हार्दिक, सनाया, श्रेयांशी, निष्कर्ष, तनय एवं समस्त बड़जात्या परिवार निवासी हावड़ा एवं लंदन।
जीवन के किसी भी क्षेत्र में यदि आपको बढ़ना है तो फैसला तुरंत लीजिए, लेकिन सबसे अच्छा फैसला तो ये है कि मेरे द्वारा किसी भी प्राणी के प्राणों का घात ना हो, मेरे द्वारा निकले हुए शब्द किसी व्यक्ति को दुख कर ना लगते हो। बस इतना ही मेरा संदेश आपके लिए है। हमारा जो अंतर्राष्ट्रीय जन जागरण महाआरती अभियान चल रहा है, यह आपको इस बात का संकेत देता है कि आप भाईचारों के संबंधों को बढ़ाइए, ऐसा व्यवहार कीजिए जिस किसी प्राणी को पीड़ा ना हो, ऐसा व्यवहार कीजिए जिससे सारे लोग मुस्कुराते रहें, ऐसा व्यवहार कीजिए जैसे गुल खिलते हैं और गरीब व्यक्ति भी खुशबू लेता है और राजा भी खुशबू का सेवन करता है और चला जाता है। सूरज सुबह निकलता है, जितनी रोशनी राजा के भवन में भेजता है उतनी रोशनी गरीब की कुटिया को ही प्रेषित करता है, कभी भेदभाव नहीं करता है। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय जन जागरण महा अभियान के अंतर्गत आप सब अपने आपसी संबंधों को बढ़ाइए, राग द्वेष से दूर होइए, नफरत दूर कीजिए, कांटे नहीं गुल खिलाइए। छोटा सा जीवन है, अच्छे काम कर डालो, यदि अभी नहीं किए तो कभी नहीं। जिसका वर्तमान अच्छा है उसका ही तो भविष्य अच्छा हो सकता है। लोग सोचते कल कर लेंगे, कल कर लेंगे, कल कब आएगा? हमारे श्रमण संस्कृति के सम्राट आचार्य कुंदकुंद स्वामी कहते हैं, न भूत की अपेक्षा न अनागत की कोई चिंता और वर्तमान में आई हुई हर वस्तु की उपेक्षा। हम यही चाहते हैं कि आप पास्ट को याद न करें, फ्यूचर की चिंता न करें और वर्तमान में आई हुई सब चीज़ों से हटने का फैसला करें और इस फैसले के साथ अहिंसा, सत्य, अचोरी और ब्रह्मचर्य के पथ पर चलते हुए अपरिग्रह के मार्ग को अपनाएं। ये आपके जीवन को महान से महानता की ओर ले जाने वाला है और यह संदेश हर आदमी को दीजिए। दो अक्टूबर को गुप्ती धाम के अंदर फिर महाआरती का आयोजन होने वाला है, जिसमें कई हजार लोग सम्मिलित होकर के अपने डिप्रेशन के लिए, अपने तनाव को, अपनी परेशानियों को कुंड में अर्पण करते हुए आनंद की ज़िंदगी और स्वस्थ ज़िंदगी जीने का आश्रय लेंगे। आप सब सौभाग्यशाली हैं कि आपको दो अक्टूबर का वक्त मिल रहा है। जय बोलिए विश्वबंध भगवान महावीर स्वामी की जय। महानुभाव किसी की सलाह से रास्ते जरूर मिलते हैं। महानुभाव किसी की सलाह से रास्ते जरूर मिलते हैं, परंतु मंजिल तो खुद की मेहनत से मिलती है। मंजिल को प्राप्त होने के लिए हम आप सभी को पुरुषार्थ करना है। जो आदमी मेहनत से कतराता है वह आदमी कहीं मंजिल उपलब्ध नहीं कर सकता है। कोई आदमी आपको जिंदगी भर गाइडेंस करता रहे, एक कदापि संभव नहीं है। ग्वाला गाय के पीछे कब तक कब तक कब तक चलता रहेगा। आप ऐसे ही लोगों में से हैं जिनका अपना कोई सोच नहीं है, दूसरे के सहारे पर नाचने की प्रक्रिया चल रही है। हम पश्चिम के देशों में देखते हैं, वहाँ के लिए लोग निकलते हैं कार से, तो एक कार आगे जा रही है, दूसरी कार भी उसके पीछे पीछे जा रही है, तीसरी भी जा रही है, चौथी भी जा रही है। पूछिए कहाँ जा रहे हैं, कहते मुझे नहीं मालूम, जहाँ आगे वाले जा रहे हैं उनके पीछे पीछे मैं भी चलता हूँ। लेकिन भारत में ऐसा कोई फैशन नहीं है, ऐसा कोई रीति रिवाज नहीं है। यहाँ का व्यक्ति अपनी जीवन में मेहनत करता है और अपनी खुद की मेहनत से अपनी मंजिल को प्राप्त होता है। माइलस्टोन जहाँ का तहाँ गड़ा रह जाता है, गाइड करता है कि बॉम्बे यहाँ से इतना, दिल्ली इतना यहाँ से, लेकिन चलना स्वयं को पड़ता है। भगवान महावीर स्वयं चले, गुरुवर आचार्य विद्यासागर गुरुदेव स्वयं चले, मैं भी अपने आप चल रहा हूँ। एक बार दीक्षा होती है, संस्कार दिए जाते हैं, लेकिन सारी जिंदगी उन महाव्रतों का आचरण स्वयं करना होता है। सारी जिंदगी कोई गुरु डंडा लेकर के दिखाने वाला रास्ता नहीं हुआ करता है। ये आदमी का भ्रम है। इस भ्रम को दूर करना है और साधना करना है अपने व्रतों की, तो अपने को स्वतः जागरूक होकर के चलना होगा। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, मन का विश्वास रगों में साहस भरता है। चढ़कर गिरना, गिरकर चढ़ना न अखरता है। आखिर उनकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। मेरा आपसे निवेदन है, अपनी ज़िंदगी में आगे आगे बढ़ते रहिए, अपने कर्तव्य का बोध रखिए। दूसरे के कहे हुए इशारे पर चलने की जगह अपने भीतर का जो इशारा होता है, आत्मा का डायरेक्शन होता है, उस इशारे पर चलते रहिए। गुरु रूपी मशाल को हाथ में लेकर के निरंतर चलने वाला आदमी ही सक्सेस है। कोई आपको सारी ज़िंदगी कौन बतलाने वाला है? वो सबसे कमज़ोर दिल का आदमी होता है जिसके कोई अपने इरादे नहीं होते हैं। किसी की सलाह से रास्ते ज़रूर मिलते हैं, परंतु मंजिल तो खुद की मेहनत से मिलती है। आप विद्यार्थी हैं, टीचर ने आपको गाइड किया, लेकिन स्टडी स्वयं करना होगी। गुरु ने संस्कारित किया, लेकिन मुझे स्वयं चलना होगा। हाँ, जब स्वयं चलना शुरू कर देते हैं तो ज़िंदगी में आनंद आने लग जाता है। जीत निश्चित हो तो कायर भी जंग लड़ लेते हैं, जीत निश्चित हो तो भी कायर जंग लड़ लेते हैं। बहादुर तो वो हैं जो हार निश्चित हो फिर भी मैदान नहीं छोड़ते। मैं उन्हीं में से एक आदमी हूँ। शरीर अस्वस्थ हो गया हो जाए, लेकिन मन को अस्वस्थ नहीं करना चाहिए। शरीर का स्वास्थ्य अलग है और मन का स्वास्थ्य अलग है। पांच प्रकार के स्वास्थ्य होते हैं।
मन का स्वास्थ्य, शरीर का स्वास्थ्य, परिवार का स्वास्थ्य, समाज का स्वास्थ्य और अध्यात्म का स्वास्थ्य, हमें पहले ही बिंदु पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। शरीर के अस्वास्थ्य का स्वास्थ्य नहीं समझना चाहिए। यदि मन अच्छा है तो ज़िंदगी में आप कहीं कहीं परास्त नहीं हो सकते हैं। कोई कितने भी हवा के झोंके आ रहे हों, इंसान अगर मजबूत है तो नीचे गिरने वाला नहीं होता है। सर्दी के दिनों में पूस में कोहरा कितने ही जोश के साथ आता हो, पर सूरज पर अपना प्रभाव नहीं छोड़ पाता है। हमें ऐसा ही हर दम विश्वास रखते हुए, अपने संयम का पालन करते हुए आगे बढ़ने की कोशिश करना चाहिए। हमारी उपलब्धियों में दूसरों का भी योगदान होता है, हमारी उपलब्धियों में दूसरों का भी योगदान होता है, क्योंकि समंदर में भले ही पानी अपार अगाध हो, पर सच तो यही है कि वह नदियों का उधार होता है। समुद्र भरा पड़ा हुआ है, समुद्र का अपना अस्तित्व है, लेकिन हमारा भी अपना अस्तित्व है। इस बात का सदैव ध्यान रखना है। महानुभाव, किसी ने पूछा मित्र और इत्र में क्या अंतर है? इत्र और मित्र में क्या अंतर है? मैंने कहा जो माहौल को महका दे उसका नाम इत्र है, और जीवन को जो महका दे उसका नाम मित्र है। मित्र को इसलिए प्रकाश कहा है। आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मित्र मिला हो तो मैं आपको धन्यवाद करूं, जो प्रकाश की ओर ले जाने वाला हो, वह सेल्फिश ना हो, स्वार्थी ना हो। जो स्वार्थी होता है वह व्यक्ति ज़िंदगी में कुछ भी नहीं पाता है। और सुनिए आप, जरा सी बात में मतलब बदल जाते हैं। उंगली उठे तो बेइज्जती और अंगूठा उठे तो तारीफ। जरा सी बात में मतलब बदल गया, उंगली उठी तो बेइज्जती, अंगूठा उठा तो क्या हुआ? तारीफ। थोड़ी सी बात में मतलब बदल जाते हैं, और मतलब को समझने वाला आदमी ही महान होता है, वरना छोटी छोटी बातों में अपने हौसले तोड़ देता है और ज़िंदगी में वह मुर्दा दिल कुछ नहीं कर पाता है। मैं आप सबके उत्तम भविष्य की कामना करता हूँ। सफल लोगों में और आम लोगों में फ़र्क पावर का नहीं, सफल लोगों में और आम लोगों में फ़र्क पावर का नहीं, बिल पावर का होता है।
जीवन जितना सादा होगा तनाव उतना ही आधा होगा, है ना? इसलिए सादा जीवन जी जीविए और उत्तम विचारों को रखिए। जिस जिंदगी में सादगी है वही वास्तव में जिंदगी है। जब टूटने लगे हौसला, जब टूटने लगे हौसला तो इतना याद रखना कि बिना मेहनत के तख्त और ताज हासिल नहीं हो सकते। जब टूटने लगे हौसला तो इतना याद रखना कि बिना मेहनत के तख्त और ताज हासिल नहीं होते। ढूंढ लेते हैं जुगनू अंधेरों में अभी मंजिल, क्योंकि वो कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। महापुरुष दूसरों के परिचय के मोहताज नहीं होते। वो गांव में जन्मते हैं और महानगरों में अपनी योग्यता का मूल्यांकन कराते हैं और ज़िंदगी को विकास की ओर ले जाते हैं। मैं आप सबके मंगल की कामना करता हूँ। कभी आपने देखा होगा जुगनू अंधेरे में रास्ता खोज लेती है और महापुरुष भी आगे बढ़ते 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 बहुत आगे निकल जाते हैं। स्फटिक मणि के पास कोई वस्तु रख दी जाए तो उसका रंग वैसा ही हो जाता है। आप भी जब संत के सानिध्य में जाएंगे तो आपके हौसले बुलंद होने लग जाएंगे। कोई आपको रास्ता दिखलाए, हाँ दिखा सकता है, लेकिन मंजिल आपको पहुंचा नहीं सकता है। गलत और सही, लेकिन गुरु होगा उपस्थित। गलत आप इबारत लिख रहे हैं बोर्ड से तो वहीं तुरंत गुरु आपको निर्देश करेगा, सही लिखिए, गलत लिखा जा रहा है आपके द्वारा। हम आपसे इस महाअभियान के अंतर्गत जन जागरण महाआरती के तहत आपसे कहना चाहता हूँ, आप अपने जीवन में रोशनी भरिए, अपने हौसलों को छोटा मत कीजिए। और कभी आपका हौसला टूटने लग जाए तो याद करना, बिना मेहनत के तख्त तो ताज हासिल नहीं हो सकते। आप बहुत ऊंचाइयां छूना चाहते हैं तो ऊंचाइयों को छूने के लिए अच्छी कोशिश तो कर लीजिए, सही फैसले तो ले लीजिए। आप सही फैसले ले नहीं पाते हैं, सही रास्ते चलने के लिए हौसला जुटा नहीं पाते हैं। हौसला को बढ़ाइए और जो व्यक्ति अपना हौसला बढ़ा लेता है वही वास्तव में धरती पर इंसान के रूप में माना जाता है। हार से हमें कभी डरना नहीं चाहिए, उपहार हमें कहीं मांगना नहीं चाहिए, हमें अपना केवल कर्तव्य ही करते रहना चाहिए। मधुर संबंध बनाकर ज़िंदगी को सार्थक करने का अवसर है। आइए, मैं आप सबके मंगल की कामना करता हूँ और चाहता हूँ कि आप अपनी ज़िंदगी में जितना अच्छा लोगों को बांट सको, बांटते रहो, बांटते रहो, बांटते रहो। आप जो अपने मुख से निकालेंगे उससे डबल कई गुना आपके पास लौट करके आएगा। आप नदी किनारे खड़े होकर के राम कहिए तो उस किनारे से भी राम आएगा। आप यहाँ से गालियों का प्रयोग करेंगे, उस किनारे से गालियाँ लौट करके डबल बेग के साथ आएंगे। इसलिए आप सम्मान के शब्दों का प्रयोग अपने मुख के द्वारा उच्चारित कीजिए। जब दूसरों को सम्मान देंगे, दूसरा आपको सम्मान देने लग जाएगा। कभी भी आपका हौसला अपस्त नहीं पड़ेगा। डिप्रेशन में पड़े हुए लोग जब आपके चारों ओर होते हैं तो आपके हौसले पस्त पड़ने लग जाते हैं। जब चारों ओर गुलाबी गुलाब की सुगंध आ रही हो तब आपका सिरदर्द नहीं हो सकता है। आपके परिता अच्छे से अच्छे लोग होंगे तो आपकी ज़िंदगी में कभी कोई परेशानी नहीं आ सकती है। परेशानियों से बचना चाहते हैं तो तुरंत आप अपने मधुर संबंध बनाइए और लोगों के साथ प्यार की भाषा बोलिए और, और क्या, अपने व्यवहार को मधुर बनाने के साथ साथ लेना और देना सीखिए। कुछ भेंट कीजिए, कुछ लोगों से लीजिए, अर्थात विचारों को दीजिए और विचारों का शेयर भी कीजिए। फिर किस बात की परेशानी है? लेकिन विचार अच्छे हों, अच्छे लोगों की जमात में बैठना है, इस बात का बड़ा ख्याल रखना है। आप कहीं भी बैठ जाते हैं मनोरंजन के लिए, ज़िंदगी मनोरंजन के लिए नहीं मिली है, ज़िंदगी मनोरंजन को नहीं मिली है। रंजन तो बहुत बार किया, बहुत ज़िंदगियों में किया, अब तो मन के लिए सही पथ पर ले जा कर के प्रभु में डूबने के लिए, डुबकियाँ लगाने के लिए मौका मिला है। मैं इतना ही अनुरोध करता हूँ, इस छोटी सी ज़िंदगी में आप मनोरंजन को छोड़ कर किए, छोड़ कर के आत्मरंजन कीजिए। समता की भूमिका को उपलब्ध होइए। जो आदमी समता की भूमिका को उपलब्ध हो जाता है उसकी ज़िंदगी में कभी कोई हार का अवसर नहीं आता है। महानुभाव, आप ये निश्चित बात मान के चलिए कि जो आदमी दूसरे के इशारे पर चलता रहेगा वो मंजिल को प्राप्त नहीं होगा। इसलिए इशारों को छोड़िए और और अपने स्वयं के इशारों पर चलने की कोशिश कीजिए। हमारी आत्मा ही हमारा अपना गुरु है, वही हमारे लिए गाइड करता है। उसके इशारे पर चलने वाले ही परम गुरु तीर्थंकर हो जाते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबके मंगल की कामना और पुनः कहता हूँ कि आप सब सत्संग में आइए और आकर के अपने जीवन को सफल बनाने का एक अच्छा कदम उठाइए। जय बोलिए विश्वबंध भगवान महावीर स्वामी की जय।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे धर्मानुरागी श्री कमल कुमार, श्रीमती मंजू जी, पुत्र श्री विनीत कुमार, श्रीमती चारू जी, इंजीनियर श्री विनय कुमार, श्रीमती साक्षी जी, सीए सौरभ जैन, श्रीमती स्नेहा जी, चिरंजीव हार्दिक, सनाया, श्रेयांशी, निष्कर्ष, तनय एवं समस्त बड़जात्या परिवार, निवासी हावड़ा एवं लंदन।